हेलो साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल NAMASTE ITI पर। और ये हमारी सीरीज़ चल रही है कंप्लीट। और आज की क्लास में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, पेट्रोल इंजन। क्या देखेंगे हम लोग, पेट्रोल इंजन। तो इसके पीछे की क्लास जिन लोगों ने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट पे विजिट करेंगे आप लोग। पेट्रोल इंजन नहीं सर, पेट्रोल इंजन हम लोग पढ़ेंगे। पेट्रोल इंजन में चाहे वो फोर स्ट्रोक इंजन हो, चाहे वो फोर्टी इंजन हो, चाहे वो आपका टू स्ट्रोक इंजन हो, सारा इसी में कवर होगा। इसकी कंप्लीट थ्योरी एप्लीकेशन पे है। ऑब्जेक्टिव की प्लेलिस्ट बनी हुई है दोस्त, प्लेलिस्ट में जाना, क्लास वन से देखना स्टार्ट करना, तब चीज़ें कुछ क्लियर होंगी। कहीं से भी पढ़ रहे हो, ऑब्जेक्टिव हमारा सॉल्व करके ही जाना एग्जाम देने। देखिए, DIESEL MECHANIC का कंप्लीट कोर्स जो है वो हमारे एप्लीकेशन पे चल रहा है। फीस नॉर्मल सी है। DIESEL MECHANIC का बैच अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें आपको वीडियो क्लास मिलेगी, थ्योरी क्लास है ना, ऑब्जेक्टिव यहाँ पे मिलेगी। क्लास की नोट्स, अब क्लास की नोट्स कैसी, जो बोर्ड में मैं पढ़ाता हूँ वो भी साथ में हाथों से लिखी हुई मेरी नोट्स कॉपी पे है ना, उसका स्कैन करके मैंने अपलोड कराया है, वो मिल जाएगा। इसके अलावा मॉक टेस्ट मिल जाएगा प्रैक्टिस करने के लिए आपके, है ना, प्रैक्टिस करने के लिए आपको मिल जाएगा। इसकी फीस कितनी है दोस्त, फोर डबल नाइन, चार सौ निन्यानवे रुपये। एक साल इसकी वैलिडिटी है। सिर्फ एएलपी एग्जाम के लिए ही नहीं, अगर कोई और भी एग्जाम आप देना चाह रहे हैं तो इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, है ना, क्योंकि मैं डिटेल में पूरा DIESEL MECHANIC लेकर के चल रहा हूं। क्वेश्चन पे देखिए, पेट्रोल इंजन हम लोग पढ़ रहे हैं। पहला सवाल क्या कह रहा है कि इंजन एक यांत्रिक युक्ति है, इंजन एक मैकेनिकल डिवाइस है जो परिवर्तित करती है। अब देखिए, क्लास फर्स्ट में ही मैंने इंजन के परिचय में ही आपको बताया था कि जो आपका हीट इंजन होता है दोस्त, है ना, वो क्या करता है, हीट इंजन, हीट इंजन क्या करता है, ये करता है आपकी केमिकल एनर्जी को, केमिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करता है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट करता है। फिर हीट एनर्जी से हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं इसको लो, मैकेनिकल एनर्जी में, मैकेनिकल एनर्जी में। मतलब रासायनिक ऊर्जा को कन्वर्ट करना है हमको ऊष्मीय ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा से फिर कन्वर्ट करना है किसमें, आपके यांत्रिक ऊर्जा में। हिंदी और इंग्लिश दोनों समझ में आ रही चीजें। अब देखिए, केमिकल एनर्जी का मतलब क्या है, कुछ ना कुछ हम लोग ईंधन डालते हैं, चाहे पेट्रोल डालें, डीजल डालें, सीएनजी डालें, एलपीजी डालें, वो कार्बन या हाइड्रोजन के फॉर्म में रहती है। और कार्बन हाइड्रोजन आपको देख के ही लग रहा है कि रासायनिक चीजें हैं, है ना, तो रासायनिक केमिकल एनर्जी हो गई है। क्लियर है। उसके बाद आपका क्या है, हीट एनर्जी। जब उसको हम लोग जलाएंगे तो उससे क्या उत्पन्न होगी, हीट, ऊष्मा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, हीट एनर्जी बोलेंगे। फिर उस हीट एनर्जी से हम लोग क्या चलाएंगे, अपना शाफ्ट चलाएंगे, पिस्टन चलाएंगे, हमारा कार चलेगी, हमारी बाइक चलेगी, उसको हम लोग क्या कहेंगे, मैकेनिकल एनर्जी कहेंगे। तो हमारा जो हीट इंजन है, है ना, जो हमारा इंजन है वो क्या कर रहा है, हीट एनर्जी को कन्वर्ट कर रहा है आपकी मैकेनिकल एनर्जी में, है ना। अगर स्टार्टिंग से हम लोग देखें तो केमिकल एनर्जी से किसमें कन्वर्ट कर रहा है, मैकेनिकल एनर्जी में, यांत्रिक ऊर्जा में।
अब देखिए ऑप्शन क्या है, मैकेनिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में, ये कह रहा है कि मैकेनिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में, उल्टा उल्टा नहीं कर रहा है ना ये, हमको हीट से मैकेनिकल की तरफ जाना है, तो पहला ऑप्शन कट हो गया आपका। दूसरा क्या है, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में, बिल्कुल सही कह रहा है भाई साहब, है ना, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में, बी ऑप्शन करेक्ट लग रहा है, बट नीचे देखते हैं, मैकेनिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में गलत है, साउंड एनर्जी का कोई मतलब नहीं है हमारा, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो बी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा दोस्त, सही हो जाएगा। समझ में आ रही है चीजें या नहीं? बिल्कुल आनी चाहिए, है ना, क्लियर है यहां तक। देखिए an engine is mechanical device that convert, किसमें किसमें कन्वर्ट करता है, heat energy into mechanical energy, यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है आपका इंजन। अगले सवाल पे आए, इंजन में पेट्रोल का दहन होता है, इससे आपका क्या अभिप्राय है? अब पेट्रोल इंजन पढ़ रहे हैं तो पेट्रोल का ही दहन कराएंगे, डीजल इंजन पढ़ रहे होते तो हम लोग डीजल का दहन कराते। तो जब भी ईंधन का दहन होता है उससे हमारा क्या है, उससे हमारा इंजन चलता है, हमको पावर मिलती है, हमको वर्क मिलता है, है ना। तो पेट्रोल के जलने के कारण क्या इंजन बंद हो जाता है? नहीं, पेट्रोल के जलने से बंद करने का, अगर पेट्रोल जल रहा है उसको बंद करेंगे तब इंजन बंद होता है ना। तो इग्निशन बंद करने से इंजन बंद होता है, इग्निशन ऑन करने से इंजन स्टार्ट होता है। पेट्रोल के जलने के कारण इंजन में शक्ति उत्पन्न होती है, बिल्कुल सही कह रहा है कि जब पेट्रोल जलेगा तो इंजन में हमारी पावर जनरेट होगी और फिर हम उसको यूज करेंगे। पेट्रोल के जलने के कारण इंजन कार्य नहीं कर पाता है, क्या ये सही है? नहीं, गलत है भाई, पेट्रोल के जलने से ही तो इंजन काम करता है। व्यवहारिक चीजें हैं, ये कोई भी बता देगा, है ना। आगे बढ़ेंगे तब हो सकता है कि चीजें कॉम्प्लिकेटेड आए। Petrol burns in the engine, what do you means by, तो क्या हो जाएगा, power is generated in the engine due to the burning of petrol. B option इसका क्या हो जाएगा दोस्त, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़े हम लोग, टू स्ट्रोक इंजन में पोर्टों का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए इंजन दो प्रकार का, स्ट्रोक के आधार पर, एक तो टू स्ट्रोक, एक तो फोर स्ट्रोक। जितने भी टू स्ट्रोक इंजन होंगे, ध्यान से समझिएगा, जितने भी टू स्ट्रोक इंजन होंगे, टू स्ट्रोक को हम लोग टू टी लिखते हैं, उसमें दो स्ट्रोक में सारी प्रक्रियाएं पूर्ण होती हैं। कौन कौन सी? सक्शन, कंप्रेशन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, याद रखिएगा दोस्त ये सारी चीजें, है ना, एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट, ये चारों प्रक्रियाएं दो बार में पूरी हो जाती हैं। कैसे पूरी हो जाती हैं? दो बार में पूरी हो जाती हैं। कैसे? सक्शन कंप्रेशन एक बार में पूरी हो जाएगी और एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट आपकी दूसरे राउंड में पूरी हो जाएगी। क्लियर है? दूसरे स्ट्रोक में पूरी हो जाएगी। अब देखिए जब आपका फोर स्ट्रोक इंजन होगा, फोर टी इंजन होगा, उस कंडीशन में क्या होगा? सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन एक्सपेंशन को ही हम लोग क्या बोलते हैं? पावर स्ट्रोक बोलते हैं, ये भी पूछ लेगा, है ना। और एग्जॉस्ट, एग्जॉस्ट ये पहले स्ट्रोक में, ये दूसरे स्ट्रोक में, ये तीसरे स्ट्रोक में और ये चौथे स्ट्रोक में। और क्या अंतर है? टू स्ट्रोक इंजन जो होगा उस टू स्ट्रोक इंजन में हमेशा पोर्ट लगे होंगे। अब पोर्ट क्या होते हैं? पोर्ट का मतलब ये होता है कि सिलेंडर में ही एक खांचा काट दिया जाता है। सिलेंडर में ही क्या काट दिया जाता है? एक स्लॉट काट दिया जाता है। अब ये कटा हुआ है, पिस्टन ऊपर नीचे गति करता है, तो एक टाइम पे पिस्टन क्या करेगा? इसको बंद करके रखेगा। एक टाइम पे पिस्टन क्या करेगा? इसको खोल के रखेगा। यहीं से हमारा ईंधन अंदर आएगा और इधर से एक खांचा कटा रहेगा जहां से हमारा जली हुई गैसें बाहर जाएंगी। तो ये पोर्ट हो गया। तो टू स्ट्रोक इंजन में सदैव क्या होता है? पोर्ट होता है। किस लिए पोर्ट होता है? ईंधन को आने के लिए और जली हुई गैसों को भगाने के लिए, बाहर भेजने के लिए। फोर स्ट्रोक इंजन में हमेशा क्या होता है? वाल्व लगा होता है। यह पहचान है, है ना। फोर स्ट्रोक इंजन में वाल्व लगा होता है। सवाल क्या कह रहा है, ज्यादा डिटेल में जाएंगे तो आप लोग कहेंगे सर एप्लीकेशन पे थ्योरी तो मैं पढ़ ही रहा हूं, यहां इतना डिटेल क्यों। पोर्टों का प्रयोग किस लिए किया जाता है? चार्ज करने के लिए, पावर स्ट्रोक करने के लिए, ताजा ईंधन आने व जली गैसों को निकालने के लिए। बिल्कुल सही, सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है चीजें? देखिएगा, in two stroke engine ports are used for, किसके लिए? Intake of fresh fuel and exhaust of burn gas. C option इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़े हम लोग, टू स्ट्रोक इंजन के प्रथम स्ट्रोक में क्या होता है? अभी पीछे मैंने दिखाया कि टू स्ट्रोक इंजन के प्रथम स्ट्रोक में क्या होगा। एक स्ट्रोक ये, दूसरा स्ट्रोक ये। पहले स्ट्रोक में क्या हो रहा है? सक्शन और कंप्रेशन हो रहा है, यानी कि चूषण और संपीड़न। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? चूषण और संपीड़न। संपीड़न ये किस स्ट्रोक में होता है? प्रथम स्ट्रोक में। दूसरे स्ट्रोक में क्या होगा? एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट। अच्छा ये बताओ आप, फोर स्ट्रोक में ज्यादा पावर होगी या टू स्ट्रोक में? टू स्ट्रोक में, क्योंकि सिर्फ दो ही स्ट्रोक में हमको एक बार पावर मिल जा रहा है। यहाँ पे चार स्ट्रोक, पिस्टन के चार बार ऊपर नीचे गति करने पे एक बार पावर हमको मिल रहा है, तो ज्यादा पावर टू स्ट्रोक में जनरेट होगी। तो प्रथम स्ट्रोक में सक्शन और कंप्रेशन होगा। ऑप्शन ढूंढ लीजिए कौन कौन सा, सक्शन और कंप्रेशन, ये सी ऑप्शन। कितना इजी है दोस्त, है ना, बस ध्यान से साथ साथ सुनते चलिए और थ्योरी कवर कर लिए मेरे साथ तो बल्ले ही बल्ले, है ना। Suction and compression stroke, C option इसका करेक्ट हो जाएगा। The first stroke of two stroke engine consist of suction and compression stroke. तो लास्ट स्टेज में क्या होगा? एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट, है ना, exhaust and suction. Last option का कोई ऐसा विकल्प नहीं है, ठीक है। टू स्ट्रोक इंजन होते हैं, टू स्ट्रोक इंजन हल्का होता है, इसको ठंडा करने के लिए हमको किसी प्रकार के वाटर कूल्ड की जरूरत नहीं होती, ऑयल कूल्ड की जरूरत नहीं होती है। इसको हम लोग सिंपल हवा से ठंडा कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही छोटा इंजन होता है टू स्ट्रोक इंजन, ठीक है। Two stroke engine are air cooled engine, इसको हम लोग हवा से ठंडा करते हैं। कूलिंग एंड लुब्रिकेशन मैंने पढ़ाया है ना, ऑब्जेक्टिव भी मैंने कराया है।
निम्नलिखित में से किसमें पावर कम उत्पन्न होती है? वही सवाल, पावर फोर स्ट्रोक में कम या टू स्ट्रोक में कम? फोर स्ट्रोक में पावर कम उत्पन्न होगी। क्यों? क्योंकि चार बार के पिस्टन के ऊपर नीचे गति करने पे हमको एक बार पावर मिलती है और टू स्ट्रोक में हमको दो ही बार ऊपर नीचे जाने में हमको एक बार पावर मिल जा रही है, है ना। तो अगर दस चक्कर लगाया या बारह चक्कर लगाया तो फोर स्ट्रोक में हमको कितनी बार मिली पावर? तीन बार मिली। और उसमें कितनी बार मिली हमको? छह बार मिली। तो ज्यादा पावर किसमें होगा? टू स्ट्रोक में। टू टी में क्या होगा? पावर ज्यादा होगा, पावर ज्यादा होगा। और फोर टी में क्या होगा दोस्त? फोर टी में पावर कम होगा। ध्यान रखना आप लोग। तो निम्नलिखित में से किसमें पावर कम उत्पन्न होती है? तो फोर स्ट्रोक चक्र इंजन में, फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। कॉन्सेप्ट बताता चलूंगा, है ना। Which of the following generates less power, four stroke cycle engine. फटाफट आगे बढ़ते हैं, ज्यादा टाइम नहीं कंज्यूम करेंगे। कंप्रेस्ड मिश्रण को जलाना किस स्ट्रोक के अंतर्गत आता है? अब देखिए, दबा हुआ मिश्रण संपीड़न के बाद हम जलाते हैं तो हमको क्या मिलता है? पावर स्ट्रोक मिलता है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सपेंशन स्ट्रोक बोलते हैं। तो एक्सपेंशन स्ट्रोक में हमेशा, एक्सपेंशन स्ट्रोक में हमेशा क्या होता है हमारा? फ्यूल जलता है, फ्यूल जलता है और पावर मिलती है, पावर मिलती है। सक्शन में क्या होता है? चार्ज अंदर आता है। कंप्रेशन में क्या होता है? दबाया जाता है, संपीड़ित किया जाता है चार्ज को। एक्सपेंशन में क्या होता है? जलाते हैं हम लोग और हमको मिलती है पावर। एग्जॉस्ट में क्या होता है? जली हुई गैसें या धुआं हमारा क्या है, साइलेंसर के माध्यम से बाहर भेजा जाता है। चीजें समझ में आ रही हैं। कंप्रेस्ड मिश्रण को जलाना किस स्ट्रोक के अंतर्गत आता है? तो आप ढूंढ लीजिए, पावर स्ट्रोक या expansion stroke. Power stroke option में है, ऑप्शन में एक्सपेंशन भी हो सकता था, एक्सपेंशन। तो इसका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है चीजें? आगे बढ़ा जाए। चलो भाई, स्पार्क इग्निशन इंजन में, स्पार्क इग्निशन इंजन का मतलब क्या हो गया? SI engine. Example petrol engine, petrol engine. तो सर डीजल इंजन को क्या कहेंगे? डीजल इंजन को हम लोग क्या कहेंगे? सीआई इंजन, यानी कि compression ignition engine. Spark ignition engine में यानी कि पेट्रोल इंजन में हमेशा स्पार्क प्लग लगा होता है जो कि चिंगारी देता है, है ना। और डीजल इंजन में हमेशा क्या लगा होता है? फ्यूल इंजेक्टर लगा होता है। क्या लगा होता है? फ्यूल इंजेक्टर लगा होता है, है ना। और इसमें क्या लगा होता है? स्पार्क प्लग, स्पार्क प्लग, ठीक। स्पार्क इग्निशन इंजन में ईंधन के रूप में क्या प्रयोग होता है? तो स्पार्क इग्निशन इंजन में पेट्रोल, है ना। क्या यूज होता है हम लोग? पेट्रोल। नहीं, गलत हो जाएगा, नीचे जाएंगे हम लोग, पेट्रोल व वायु का मिश्रण, डी ऑप्शन। क्यों डी ऑप्शन सही हुआ? जब भी पेट्रोल हम लोग चार्ज के रूप में भेजते हैं तो पेट्रोल के साथ साथ हमको हवा भी भेजनी होती है, सिर्फ पेट्रोल जाकर के दहन नहीं करता है। और डीजल इंजन में सिर्फ हवा भेजते हैं हम लोग, बाद में डीजल का छिड़काव करते हैं। पेट्रोल इंजन में पेट्रोल और हवा इन दोनों को मिला करके कार्बोरेटर से फिर हम लोग भेजते हैं सिलेंडर के अंदर। तो इसका करेक्ट आंसर, कंप्लीट आंसर ये हो जाएगा। ईंधन तो पेट्रोल है, लेकिन जाता क्या है? चार्ज पूरा। चार्ज की बात करें तो हम लोग पेट्रोल व वायु का मिश्रण जाता है अंदर।
है ना। What is used are fuel in a spark ignition engine, mixture of petrol and air. D option is the correct answer. Clear यहां तक? आगे बढ़ा जाए दोस्त, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ें, ठीक है। इनमें से कौन सा पेट्रोल इंजन का भाग है? देखिए, सिलेंडर क्या पेट्रोल इंजन में रहेगा? बिल्कुल रहेगा। पिस्टन क्या पेट्रोल इंजन में रहेगा? बिल्कुल रहेगा। फ्लाईव्हील क्या रहेगा? बिल्कुल रहेगा। तो क्या नहीं रहेगा? पेट्रोल इंजन में सारी चीजें होती हैं। पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लग एक्स्ट्रा रहता है, स्पार्क प्लग, साथ में कार्बोरेटर, ये दो चीजें एक्स्ट्रा रहती हैं। वहीं पे स्पार्क प्लग के स्थान पे डीजल इंजन में क्या रहता है हमारे पास? फ्यूल इंजेक्टर, फ्यूल इंजेक्टर ये किसमें रहता है? डीजल में, डीजल इंजन में। क्लियर है? आगे बढ़ें अगले सवालों पे। अगले सवाल पे आते हैं। पेट्रोल इंजन में प्रयुक्त सिलेंडर किस धातु का बनाया जाता है? कास्ट आयरन का। सिलेंडर हो गया, सिलेंडर हेड हो गया, सब किसका बनेगा? कास्ट आयरन का बनेगा, ढलवा लोहे का बनेगा। ढलवा लोहे को हम लोग क्या बोलते हैं? कास्ट आयरन बोलते हैं, यानी कि सीआई बोलते हैं। ये इंग्लिश में लिखा हुआ है ना, सी ऑप्शन। तो cylinder used in petrol engine are made of which metal, तो वो बन जाएगा आपका कास्ट आयरन का। आगे बढ़े हम लोग। सिलेंडर में ऊपरी सीमा तथा निचली सीमा क्या कहलाती है? अब देखिए, सिलेंडर में ऊपरी सीमा निचली सीमा कब होगी? जब सिलेंडर आपका ऐसे होगा, खड़ा खड़ा होगा। खड़ा खड़ा को हम लोग क्या बोलते हैं? वर्टिकल बोलते हैं, वर्टिकल बोलते हैं, यानी कि ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर। अगर सिलेंडर आपका ऊर्ध्वाधर है, खड़ा खड़ा है, उस कंडीशन में ऊपर वाली पोजीशन को हम लोग क्या बोलेंगे? टीडीसी बोलेंगे, और नीचे वाली पोजीशन को हम लोग क्या बोलेंगे? बीडीसी बोलेंगे। टीडीसी का मतलब टॉप डेड सेंटर, बीडीसी का मतलब बॉटम डेड सेंटर। अगर सिलेंडर मेरे दोस्त, अगर सिलेंडर आपका ऐसे हुआ, ये क्या है? ये होता है क्षैतिज, यानी कि हॉरिजॉन्टल। उस कंडीशन में हमारा पिस्टन का पोजीशन आईडीसी और ओडीसी। अगर क्रैंक शाफ्ट की तरफ होगा तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? इनर डेड सेंटर। अगर क्रैंक शाफ्ट से दूर होगा आपका पिस्टन तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे? ओडीसी, यानी कि आउटर डेड सेंटर। डिफरेंट हो जाता है ना, जैसे जैसे वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल सिलेंडर की पोजीशन के आधार पर टीडीसी बीडीसी कन्वर्ट हो जाता है आईडीसी और ओडीसी में। फिलहाल सिलेंडर में ऊपरी सीमा की बात कर रहा है तो ऊपरी सीमा टीडीसी, टीडीसी, निचली सीमा की बात कर रहा है तो निचली वाली सीमा बीडीसी। टीडीसी का मतलब टॉप डेड सेंटर, बीडीसी का मतलब बॉटम डेड सेंटर। क्लियर होना चाहिए दोस्त, है ना, कोई कमी नहीं आनी चाहिए।
सिलेंडर हेड किस धातु का बना होता है? तो सिलेंडर हेड बना होता है आपके कास्ट आयरन और साथ ही साथ एल्यूमिनियम एलॉय का भी बना हो सकता है। पिस्टन भी कहीं कहीं पूछा जाता है तो वो भी हम लोग किसका बनाते हैं? एल्यूमिनियम का बनाते हैं, क्योंकि एल्यूमिनियम हमेशा हल्का होता है और पिस्टन भारी रहेगा तो उठबे नहीं करेगा, है ना, चलेगा ही नहीं, बहुत ज्यादा लॉस होगा एनर्जी का। तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट डी हो जाएगा। कास्ट आयरन का भी हम लोग बनाते हैं सिलेंडर है। सिलेंडर हेड क्या होता है? सिलेंडर के ऊपर वाला हिस्सा जिसमें वाल्व अरेंजमेंट, ढक्कन है वो, है ना, जैसे आप बॉटल लेते हैं पानी पीने वाला, ऊपर कैप लगाते हैं ना, वही चीज है सिलेंडर हेड। तो ये किसका बना होगा? Both B and C, aluminium alloy का भी बना हो सकता है और कास्ट आयरन का भी बना हो सकता है। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। मल्टी सिलेंडर इंजन में प्रयोग होता है। एक सिलेंडर का मतलब हो गया कि जिसमें सिर्फ एक सिलेंडर और एक पिस्टन है। मल्टी सिलेंडर का मतलब क्या हो गया कि उसमें एक से अधिक सिलेंडर है और एक से अधिक पिस्टन है। तो मल्टी सिलेंडर का मतलब क्या हो गया? एक सिलेंडर गलत, एक सिलेंडर दो पिस्टन गलत, एक से अधिक सिलेंडर, सी ऑप्शन। एक से अधिक सिलेंडर तो एक से अधिक piston. Multi cylinder engine use one cylinder, no, one cylinder two piston, no, more than one cylinder, C option is the correct answer. Clear है, आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा पिस्टन से संबंधित नहीं है? अब पिस्टन से संबंधित कौन सा नहीं है? जैसे पिस्टन है ना, ये पिस्टन जो बार बार रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है ऊपर नीचे, इसी पिस्टन में लगी होती है रिंग। रिंग किस लिए लगी होती है? देखिए रिंग मिनिमम तीन हो सकती है। रिंग के बारे में मैंने आपको पढ़ाया है। रिंग दो प्रकार की होती है, एक ऑयल रिंग होती है, एक कंप्रेशन रिंग होती है। पीछे की क्लास में देख लेना या प्लेलिस्ट अच्छे से वॉच कर रहे होगे स्टार्टिंग से तो आपको आइडिया होगा। पिस्टन किसका भाग है? पिस्टन का भाग रिंग है, बिल्कुल है। रिंग के साथ में एक जुड़ी होती है यहां से कनेक्टिंग रॉड। क्या जुड़ी होती है? Connecting rod. Connecting rod. Connecting rod किससे जुड़ी है? पिस्टन से। इसका मतलब किसका भाग हो गया? ये पिस्टन का ही भाग हो गया। इस कनेक्टिंग रॉड को जोड़ेगा पिस्टन से कौन? गजन पिन। गजन पिन। गजन पिन का ही एक नाम और क्या है? Piston pin. Piston pin. तो पिस्टन से जुड़ी हुई कौन कौन सी चीजें हो गई? एक तो रिंग हो गई, एक तो रिंग हो गई, एक कनेक्टिंग रॉड हो गई, एक क्या हो गई आपकी गजन पिन या पिस्टन पिन। ढूंढ लो इसमें कौन सा पिस्टन से संबंधित नहीं है। रिंग है, बिल्कुल है। गजन पिन बिल्कुल है, ये वाला पिन। कनेक्टिंग रॉड बिल्कुल है, ये वाला है ना। क्रैंक सॉफ्ट, क्रैंक सॉफ्ट नहीं जुड़ी होती पिस्टन से, क्योंकि क्रैंक सॉफ्ट जुड़ी होती है आपकी कनेक्टिंग रॉड से। क्रैंक सॉफ्ट किससे जुड़ी होती है आपकी? कनेक्टिंग रॉड से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी। क्या नहीं है ये पूछा है इसने, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट डी हो जाएगा। क्लियर यहां तक? आगे बढ़ते हैं। क्रैंक सॉफ्ट इंजन का मुख्य भाग है, इस भाग का कार्य क्या होता है? देखिए क्रैंक सॉफ्ट का भाग क्या कार्य क्या होता है? पिस्टन आपका मोशन करता है कैसे? ऊपर नीचे, यानी कि रेखीय गति। पिस्टन से हमारा कनेक्टिंग रॉड कैसी गति करता है? दोलन गति करता है, दोलन गति करता है। फिर हमारी क्रैंक सॉफ्ट कैसी गति करती है? क्रैंक सॉफ्ट हमारी घूर्णी गति करती है, अब आप ढूंढ लो, है ना, क्रैंक शाफ्ट क्या करेगा? क्रैंक शाफ्ट दोलन गति करती है, नहीं। क्रैंक शाफ्ट कैसी गति करेगी? घूर्णी गति करेगी, मैंने बताया ना। क्रैंक शाफ्ट पिस्टन की दोलन गति को, क्या पिस्टन दोलन गति करता है? नहीं। पिस्टन मैंने कैसा बताया? रेसिप्रोकेटिंग या रेखीय, ऊपर नीचे, है ना, तो ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा। क्रैंक शाफ्ट पिस्टन की ऊपर नीचे वाली गति को घूर्णन गति में कन्वर्ट करती है, बिल्कुल सटीक बैठ रहा है, तो सी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ रही है क्या चीजें दोस्त? समझ में आ रही हैं तो प्लीज अब भी मैं बोल रहा हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और प्लीज अपने दोस्तों को ये प्लेलिस्ट जरूर शेयर कर दो जिसको आप चाहते हो कि आपके साथ में उसको भी जॉब लेना है। चलो, the crank shaft is the main part of the engine, what is the function of part? तो क्या हो जाएगा? The crank shaft convert the up down motion of the piston into rotational motion. C option is the correct answer. आगे बढ़े हम लोग, कैम चक्रीय गति को किस गति में परिवर्तित करती है? देखिए कैम और फॉलोअर दो चीजें होती हैं, ये कैम हो गई, यहां पे फिक्स है, यहां से घूमेगा। अब यहां से घूमता है तो जब ये वाला पोर्शन ऊपर आएगा तो यहां पहुंचेगा कहीं, कहां पहुंचेगा? यहां पहुंचेगा कहीं, तो ये कैम हो गया। और यहीं पे एक ऊपर रॉड लगी होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? फॉलोअर बोलते हैं। तो कैम हमेशा कैसा मोशन करती है? घूर्णी मोशन करती है, घूर्णी मोशन करती है। कैम घूर्णी मोशन करेगी और जो आपकी फॉलोअर लगी होगी वो कैसी मोशन करेगी? रेखीय गति करेगी, वो रेखीय गति करेगी या रेखीय के साथ साथ रेसिप्रोकेटिंग इसको हम बोल सकते हैं। तो कैम चक्रीय गति को, कैम चक्रीय गति को किस गति में कन्वर्ट कर रही है भाई? रेखीय गति में। कैम की चक्रीय गति, घूर्णी गति किस मोशन में कन्वर्ट कर रही है? रेखीय में। C option. कितनी अच्छी चीजें हैं, है ना, कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो सारी चीजें क्लियर हैं। लीनियर मोशन। आगे बढ़ें, फोर स्ट्रोक इंजन का अंतिम स्ट्रोक होता है। देखिए फोर स्ट्रोक इंजन में अंतिम स्ट्रोक क्या होता है? सक्शन, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट, ये चार स्ट्रोक होते हैं। पीछे हमने बताया फोर स्ट्रोक में हर एक स्ट्रोक में एक चीजें कंप्लीट होती हैं। सबसे पहला क्या होता है आपका? सक्शन होता है सबसे पहला। दूसरा क्या होता है? कंप्रेशन होता है। तीसरा क्या होता है? पावर स्ट्रोक, या इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सपेंशन। ये तीसरे नंबर पे होता है। फोर्थ नंबर पे क्या होता है? एग्जॉस्ट होता है। अब कौन सा पूछा है वो आप बता दो। पहला पूछेगा तो भी आपको याद रखना है कि सक्शन होता है। पहले क्या है? फ्यूल अंदर आएगा, फिर कंप्रेशन होगा, उसको दबाया जाएगा, फिर उसमें चिंगारी लगा के आग लगाई जाएगी, हमको पावर मिलेगा पावर स्ट्रोक या एक्सपेंशन स्ट्रोक में। एग्जॉस्ट स्ट्रोक में धुआं क्या है? बाहर निकलेगा। तो क्या पूछ रहा है फोर स्ट्रोक इंजन में अंतिम स्ट्रोक में क्या होता है? तो अंतिम स्ट्रोक में डी ऑप्शन। चौथा, चौथा स्टेप है। तीसरा पूछे तो पावर बताना है, एक्सपेंशन बताना है। दूसरा पूछे तो कंप्रेशन बताना है। सही है ना साथी? बिल्कुल। तो इसका क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्त? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ें, क्रैंक शाफ्ट टर्निंग सरल व सुगम बनाने के लिए सहायक होते हैं। अब देखिए जो क्रैंक शाफ्ट होती है ना, वो बहुत जगह कटी छटी होती है। जैसे क्रैंक शाफ्ट बिल्कुल एकदम सीधी शाफ्ट नहीं होती है, इसमें बहुत सारी चीजें फिट करने के लिए, रोटेशन मोशन में कन्वर्ट करने के लिए लीनियर मोशन को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ बीच से इसको क्या करते हैं, कहीं से भी, है ना, कैसी हो सकती है ये, ये आपकी ऐसी हो सकती है, है ना, एक जगह ऐसा हो जाएगा, फिर हो सकता है कि एक जगह ये ऐसा हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो अब इसको घुमाना है हमको, जब इसको हम घुमाएँगे तो कहीं वजन ज्यादा है, एक साइड में कहीं एक जगह ज्यादा है, तो ये सही से मोशन नहीं कर पाएगा। इसके लिए हम लोग इसमें क्या लगाते हैं, जैसे यहाँ पे इधर नीचे की साइड बढ़ गया है ना मटेरियल, तो यहाँ पे एक हम लोग बड़ा सा मटेरियल जोड़ देते हैं। ये किसी काम का नहीं होता है, ये ये इसलिए लगाया जाता है जिससे बैलेंस बना रहे, वाइब्रेशन ना हो आपकी शाफ्ट में, आपकी शाफ्ट खराब ना हो। ये इधर की साइड बढ़ा हुआ है तो यहाँ हम लोग इसे इधर बढ़ा देंगे, एक्स्ट्रा मटेरियल ऐड कर देते हैं। अब जो मटेरियल ऐड किया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, काउंटर वेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, काउंटर वेट बोलते हैं। मैंने थ्योरी में पढ़ाया है। ये इसलिए बनाया जाता है क्योंकि क्रैंक शाफ्ट आपकी कहीं उसका मटेरियल ज्यादा निकला है, किसी साइड कम है, तो जब रोटेशन होगा तो यूनिफॉर्म मोशन नहीं हो पाएगा। इसके लिए हमने क्या किया, वेट को बैलेंस कर दिया, अब आराम से घूमेगी ये। तो ये क्या है आपका, काउंटर वेट इसको बोलते हैं, डी सी ऑप्शन है ना, करेक्ट है। आगे बढ़ें, समझ में नहीं आएगा दोस्तों प्लीज कमेंट कर देना आप लोग। इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन प्रणाली निम्न में से किस प्रणाली का आधुनिक रूप है? थ्योरी में पढ़ाया मैंने कि जो इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन प्रणाली है ना, क्या इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन EFI, ये किसका आधुनिक रूप है कह रहा है, तो ये किसका आधुनिक रूप है, गैसोलीन इंजेक्शन प्रणाली का जो है ये मॉडिफाइड रूप है। याद रखना है इसको आपको, थ्योरी मैंने बताया है। बी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से क्या होता है? पिस्टन हमेशा कहाँ होता है, सिलेंडर के अंदर होता है। अब कोई चीज अंदर भेजना है, है ना, मान के चलिए मैं आपसे पूछूँ कि ये पेन है, ये पेन की कैप है, अब आपसे मैं बोलूं कि किसका व्यास ज्यादा किसका व्यास कम, जाहिर सी बात है अगर पेन को हमको इसके अंदर डालना है तो इसका डायमीटर, कैप का डायमीटर ज्यादा होगा, इसका डायमीटर कम होगा। उसी प्रकार से जो आपका पिस्टन होता है साथी, है ना, पिस्टन का डायमीटर जो है वो क्या होगा, कम होगा एज कंपेयर टू सिलेंडर। समझ में आया, क्योंकि इसके अंदर इसको डालना भी है और मोशन भी कराना है, तो पिस्टन का व्यास सिलेंडर के व्यास से सदैव क्या होता है, कम होता है, less. The diameter of the piston is greater than the diameter of cylinder, less. आगे बढ़ें, पिस्टन रिंग के दोनों सिरों के बीच कुछ गैप होता है जिसे पिस्टन रिंग गैप कहते हैं। इस गैप की चौड़ाई क्या होती है? देखिए जो हम लोग नॉर्मल रिंग अपने फिंगर्स में पहनते हैं उसमें कोई गैप नहीं होता है, लेकिन पिस्टन में, पिस्टन में ये पिस्टन हो गया, इसमें हम लोग रिंग पहनाते हैं, इसमें हम लोग क्या करते हैं, रिंग पहनाते हैं। तो ये रिंग कैसी होती है, यहाँ पे खुली होती है छोटी सी, थोड़ा सा इसमें गैप रहता है, आप देखेंगे, मैं आपको दिखाऊँगा, थ्योरी में शायद मैंने दिखाया भी होगा। तो इस गैप की जो है वो कितनी मोटाई होती है, कितना दूर तक ये गैप रहता है, वो पूछा जा रहा है। तो वो होता है लगभग 0.178 mm से लेकर के 0.50 mm तक डाटा है, इसको आप याद कर लो। इसमें मैं कुछ समझा नहीं सकता, बस मैं ये बता सकता हूँ कि इस गैप को कहते हैं ना, ये वाला गैप है ये, ठीक है।
पॉइंट वन सेवन एट से पॉइंट फाइव ज़ीरो एम एम। आगे बढ़े हम लोग, गजन पिन को क्या कहा जाता है? गजन पिन, गजन पिन का काम क्या होता है? पिस्टन को, पिस्टन को जोड़ना किससे? कनेक्टिंग रॉड से, कनेक्टिंग रॉड से। गजन पिन का एक नाम और होता है, क्या होता है? Piston pin, piston pin. तो क्या पूछा है? अच्छा वही पूछा है ना, गजन पिन को क्या कहा जाता है? तो पिस्टन पिन कहा जाता है। इसके अलावा पूछ ले कि क्या करता है, तो पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड से जोड़ता है, है ना। The gudgeon pin is called, तो क्या कहा जाता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं पिस्टन पिन। आगे बढ़े, पेट्रोल इंजन में कंबशन प्रेशर कितना होता है? तो ये आपको डाटा है, याद करना है, वन रेशियो फोर से वन रेशियो दस तक, ए ऑप्शन। आगे बढ़े, फ्लाईव्हील किस पदार्थ का बना होता है? फ्लाईव्हील क्या लकड़ी का बनेगा? नहीं। एल्यूमिनियम का बनेगा? नहीं। तांबे का बनेगा? नहीं। स्टील का बना होता है। फ्लाईव्हील का काम क्या होता है कि अगर फोर स्ट्रोक इंजन है, वहां पे हमको चार बार में एक बार पावर मिल रही है, बाकी तीन बार कैसे काम होगा? तीन बार आपका शाफ्ट कैसे घूमेगा? तीन बार आपका वाल्व कैसे खुलेगा बंद होगा? तो एक बार मिली हुई पावर को अपने आप में एब्जॉर्ब करके बाकी तीन बार पावर देना किसका काम होता है? फ्लाईव्हील का काम होता है। ठीक है, फ्लाईव्हील का चैप्टर मैंने अलग से कराया है एप्लीकेशन पे, वो पढ़ लेना आप लोग, है ना। तो क्या हो जाएगा, what material is flywheel made of, तो वो बनी होती है आपकी स्टील की। फ्लाईव्हील में क्या फिट रहता है? फ्लाईव्हील, अच्छा बियरिंग पूछ रहा है, कौन सी बियरिंग? बियरिंग दो प्रकार की होती है, आप लोगों ने देखा होगा। एक होती है बियरिंग, कौन कौन सी? एक होती है बाल बियरिंग, एक होती है रोलर बियरिंग। बाल बियरिंग जो आप कंचे खेलते थे बचपन में, छोटे छोटे, है ना, गोले आकार में, वो क्या होती है? बाल बियरिंग होती है। अगर इस बियरिंग में कंचे छोटे छोटे लगे हुए हैं, यानी कि सर्कल, वो क्या होगा? बाल बियरिंग होगा। रोलर बियरिंग में क्या होता है, ये पेन है ना, इस पेन को काट दें हम, ऐसे ऐसे छोटा छोटा काट दें, ये सिलेंड्रिकल शेप में रहता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रोलर बियरिंग बोलते हैं। तो जो फ्लाईव्हील में लगा होता है वो रोलर बियरिंग ही लगा होता है, और रोलर बियरिंग में भी लगा होता है कौन सा आपका? स्पिगॉट बियरिंग। तो स्पिगॉट बियरिंग के बारे में ये भी पूछ सकता है कि किस टाइप का बियरिंग है, तो रोलर बियरिंग है। और ये कहाँ लगा होता है? फ्लाईव्हील में फिट रहता है, और फिर फ्लाईव्हील आपकी क्रैंकशाफ्ट से जुड़ी होती है। ठीक है, तो ये क्या है आपका स्पिगॉट बियरिंग, इसका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्त? करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़े हम लोग, अगले सवाल पे आते हैं। इंजन वाल्व खुलते हैं किसके द्वारा? कैम सॉफ्ट के द्वारा, फ्रैंक सॉफ्ट के द्वारा, राकर सॉफ्ट के द्वारा या वाल्व गाइड द्वारा? किसके द्वारा? कैम सॉफ्ट के द्वारा। नीचे होती है आपकी क्रैंक सॉफ्ट, क्रैंक सॉफ्ट जो कि रोटेट करती है, इसको हम लोग किसी न किसी चैन ड्राइव से, बेल्ट ड्राइव से जोड़ते हैं, किससे? कैम सॉफ्ट से ऊपर। और यहाँ बीच में आपका सिलेंडर, पिस्टन, ये सारा अरेंजमेंट रहता है। यहाँ से कनेक्टिंग रॉड, ये कनेक्टिंग रॉड घुमाती है आपके इसके क्रैंक सॉफ्ट को, और क्रैंक सॉफ्ट से आपका जुड़ा होता है कैम सॉफ्ट। फिर ये कैम सॉफ्ट क्या करता है, यहाँ पे वाल्व को खोलने या बंद करने का काम करता है। मैंने कराया है। तो किसके द्वारा खुलेगा बंद होगा ये? कैम सॉफ्ट के द्वारा। Engine valves are open by cam shaft. Clear है?
वाल्वों को सीट से चिपकाकर बंद करने के बंद करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वाल्व स्प्रिंग का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। वाल्व स्प्रिंग क्या ही समझाऊं मैं इसमें, is use to close the valves by sticking them to the seat. किसके द्वारा? वाल्व स्प्रिंग के द्वारा। सब थ्योरी में कराया हुआ है। समय से पूर्व किसी वाल्व का खुलना, देखिए दो चीजें हो सकती हैं, एक क्या हो सकता है, या तो समय से पहले वाल्व खुल जाए, समय से पहले खुल जाए, या समय से बाद खुल जाए। अगर पहले खुलता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? लीड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लीड। होता है ना कि ये उसको लीड कर गया। अगर दो बच्चे पढ़ने में अच्छे हैं, अगर जो बच्चा उसमें से आगे निकल जाएगा तो बोलेगा कि ये लीड कर रहा है, है ना, लीडर है ये, लीडर हमेशा आगे रहता है, नेता, तो लीड हो गया। अगर बाद में है तो इसका मतलब क्या है? लैग कर रहा है। जैसे फोन हमारा लैग करता है, हैंग करता है, तो हम लोग क्या बोलते हैं? लैग कर रहा है। हमने बटन दबा दिया ए बी सी डी और कुछ देर में वो टाइप हो रहा है। हमने व्हाट्सएप का आइकन प्रेस किया और व्हाट्सएप थोड़ा लेट खुल रहा है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? लैग कर रहा है। तो अगर वाल्व देरी से खुल रहा है तो उसको लैग बोलेंगे, पहले खुल रहा है तो लीड बोलेंगे। अब क्या कह रहा है? पूर्व खुल रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? वाल्व लीड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? वाल्व लीड बोलेंगे। क्लियर है? आगे बढ़ें। पेट्रोल इंजन में सिलेंडर में पेट्रोल एवं वायु का मिश्रण जाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं हम लोग? तो इनलेट वाल्व का प्रयोग करते हैं, है ना। देखिए अब इसने ये क्लेरिफाई नहीं किया कि टू स्ट्रोक इंजन है आपका या फोर स्ट्रोक इंजन है। अगर टू स्ट्रोक इंजन होता तो हम लोग पोर्ट का प्रयोग करते, फोर स्ट्रोक इंजन होता तो हम लोग वाल्व का प्रयोग करते। ठीक है, ये क्लेरिफाई नहीं किया है। तो इनलेट वाल्व कब होगा? फोर टी इंजन में, और इनलेट पोर्ट कब होगा? टू टी इंजन में। जो आए सवाल उस हिसाब से आप टिक करेंगे। The mixture of petrol and air is used to enter the cylinder of petrol engine, तो क्या हो जाएगा? इनलेट वाल्व या इनलेट पोर्ट। जली गैसों की आवाज को कम करने के लिए इंजन में क्या प्रयोग किया जाता है? साइलेंसर। अगर आप अपनी बाइक का साइलेंसर कभी निकाल के देखिएगा, बहुत तेज आवाज करेगा, है ना। तो नॉइस रिडक्शन के लिए हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? साइलेंसर का प्रयोग करते हैं। क्लियर है? साइलेंसर का प्रयोग करते हैं। तो reduce the sound of burning fuel is used in the engine, किसका प्रयोग करेंगे? साइलेंसर का। निम्न में से कौन सा इंटेक प्रणाली का अवयव है? आप बताओ। साइलेंसर क्या इंटेक प्रणाली का अवयव है? नहीं, ये तो आउटलेट प्रणाली का अवयव है। यहां से क्या होता है? चीजें बाहर निकलती है, साइलेंसर से धुआं बाहर निकलता है। तो इनलेट कहां से? एयर क्लीनर से। एयर क्लीनर से क्या होता है? पेट्रोल इंजन में हवा अंदर आती है। तो इनटेक पूछ रहा है, अंदर आने वाली प्रणाली, तो इसका क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्त? इसका हो जाएगा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, है ना, बी ऑप्शन एयर क्लीनर। आगे बढ़े। इंजन की जली गैस निम्न में से किस पोर्ट से बाहर नहीं निकलती है? इनलेट पोर्ट से बाहर नहीं निकलती है, सही बात है। ट्रांसफर पोर्ट से बाहर नहीं निकलती है, सही बात है। हमेशा किससे बाहर निकलती है? बाहर निकलती है आउटलेट पोर्ट से।
आउटलेट पोर्ट से। ट्रांसफर पोर्ट से क्या होता है हमारा, हमने टू स्ट्रोक इंजन, इंजन में बताया है ना, इस प्रकार से ट्रांसफर पोर्ट होता है। यहाँ से इनलेट है, यहाँ से आउटलेट है, यहाँ से यहाँ ट्रांसफर पोर्ट होता है डायरेक्ट, यहाँ से वहाँ जंप करके चार्ज को भेजने के लिए ट्रांसफर पोर्ट का प्रयोग करते हैं हम लोग। तो ना ही इसका इनलेट पोर्ट होगा ना ही ट्रांसफर पोर्ट होगा, तो इसका मतलब दोनों ऑप्शन इसका करेक्ट है, है ना, दोनों नहीं निकलती है तो दोनों में से नहीं निकलती है। निकलती किससे है? आउटलेट पोर्ट से। The burns gas of the engine do not exit through which of the following ports, तो क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी। आशा करता हूं कि जो भी ऑब्जेक्टिव मैं आपके लिए लेके आया हूं आज बहुत ही सरल लगे होंगे, क्योंकि मैंने तरीके से समझाया है। हो सकता है कि आप इतने सारे क्वेश्चन को करते, इसमें से तीन चार क्वेश्चन आपके गलत भी हो सकते थे। तो मैं आशा करता हूं कि आगे जो भी क्लासेज आएंगी उनको आप लोग एंजॉय करेंगे, होपफुली कि आप उसको शेयर कर रहे होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे होंगे, सपोर्ट कर रहे होंगे। इस क्लास को मैं रोकता हूं यहीं पे, मिलता हूं आपसे सीधे किसी और चैप्टर पे, किसी और क्लास में। बाकी एप्लीकेशन आप लोग इंस्टॉल कर लीजिए, एप्लीकेशन पे आपकी क्लासेस तरीके से चल रही हैं। और हमारा कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए, हमसे बात करना है तो एप्लीकेशन इंस्टॉल करेंगे, वहाँ पे व्हाट्सएप का बटन है, उस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट हमसे बात हो जाएगी। धन्यवाद।